नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next nine news. लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो Mayawati ने नई रणनीति बनाई है। अब Mayawati मुस्लिम वोट बैंक के साथ साथ यहां पर अन्य वोट बैंक को साधती हुई नजर आ रही हैं। पहले तो दलित और मुस्लिम वोट बैंक को वह संभाल ही रही थी, लेकिन अब वह जिस तरह से हर एक वोट बैंक को साधने का प्रयास कर रही हैं, इससे कहीं ना कहीं सपा कांग्रेस का जो संतुलन है वोट बैंक के मामले में वो बिगड़ता हुआ नजर आ सकता है। दरअसल गठबंधन से साफ तौर पर इनकार कर चुकी हैं Mayawati और अब यहां देखा जा रहा है कि हर एक सीट से वह अपने प्रत्याशी को उतार रही हैं। कन्नौज में उन्होंने मुस्लिम नेता को आगे किया, अकील अहमद उन्होंने उतार दिए हैं, जिसमें देखा गया है कि कन्नौज से चुनाव लड़ते हुए देखे जा सकते हैं सपा मुखिया अखिलेश यादव। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो Mayawati अन्य सीटों पर भी दांव लगाती हुई नजर आ रही हैं। ऐसे में गठबंधन पर इसका गहरा प्रभाव पड़ता हुआ नजर आ सकता है। दरअसल आपको बता दें कि Mayawati अब एक एक करके तमाम लोकसभा सीट पर अपने उम्मीदवारों को आगे करती हुई नजर आ रही हैं। जो उपचुनाव हुए थे और उसमें देखा गया कि किस तरह से उपचुनाव में समाजवादी पार्टी जीत हासिल करती हुई नजर आई थी और यहां पर यह भी देखा गया कि बसपा ने अपने उम्मीदवारों को आगे तक नहीं किया था। लेकिन यहां पर अगर बात की बात कर ली जाए उन तमाम दिग्गज नेताओं की जो Mayawati का साथ छोड़ चुके हैं और सपा में शामिल हो चुके हैं। आजमगढ़ उपचुनाव को दो साल बीत चुके हैं। देश अब लोकसभा चुनाव के मुहाने पर खड़ा है। चुनाव अलग है, समय अलग है, राजनीतिक परिस्थितियां अलग है, लेकिन एक बात जो सामने नजर आ रही है वह है बसपा की रणनीति। बसपा दलित मुस्लिम का नया समीकरण गढ़ने की रणनीति की तरफ बढ़ती जा रही है। सूत्रों की माने तो बसपा ने बीते पिछले तीन दिन में पांच लोकसभा सीट के लिए उम्मीदवारों के नाम तय किए और पांच में चार उम्मीदवार मुस्लिम वर्ग से रहे। कन्नौज से अकील अहमद, पीलीभीत से पूर्व मंत्री अनिल अहमद खान फुल बाबू, अमरोहा से मुजाहिद हुसैन और मुरादाबाद सीट से इरफान सैफी को उतार दिया गया है। ऐसे में यहां पर अब गठबंधन पर काफी गहरा प्रभाव पड़ता हुआ नजर आ सकता है। बसपा ने कन्नौज सीट से यादव या दलित की बजाय मुस्लिम चेहरे पर दाव लगाया तो इसे भी बसपा की ओर से प्रदेश के मुस्लिमों को एक संदेश देने की रणनीति से जोड़कर देखा जा रहा है। बीजेपी के खिलाफ वोट करने के मुस्लिम वोटर्स के पैटर्न का लाभ UP में सपा और देश में कांग्रेस को मिलता रहा, लेकिन अब यहां देखा जा रहा है कि पार्टियां UP में गठबंधन का चुनाव कर मैदान में उतर रही हैं और इससे मुस्लिम वोट का बिखराव रोकने की रणनीति से जोड़कर देखा जा रहा है। अब कहा जा रहा है कि बसपा की इस रणनीति से इंडिया गठबंधन को नुकसान उठाना पड़ सकता है। UP चुनाव में बसपा की रणनीति कुछ ऐसी रही कि पार्टी भले ही एक सीट पर सिमट गई, लेकिन कई सीटों पर सपा की हार के अंतर से अधिक वोट उसके उम्मीदवारों को मिले थे। अब देखना यही दिलचस्प होगा कि Mayawati क्या वाकई में कांग्रेस और सपा का संतुलन बिगाड़ती हुई नजर आएंगी या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next nine news.